अरवेद की दृष्टी से देखें तो गुड चना बहुत ही लाबकारी है। इसको भी चना अतिप्रिय है, उसका मुख्य भोजन भीगा हुआ चना होता है। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि चने में कितनी ताकत है। यदि गर्मियों में चने के सत्तू का सेवन किया जाए, चाहे पानी में मिलाकर, चाहे चाच या मठा में मिलाकर, तो वह आप को गर्मी से बिलकुल राहत देगा, आपको लू लगने से बचाएगा, गर्मी से होने वाली कमजोरी में भी आपको पूरी तरह मदद करेगा।